हम देखते हैं कि विजीटा और डार्क जिन गोकु एक दूसरे के सामने खरे होते हैं और तभी विजीटा कहता है हेई क्या कराट आखिर ये तुम क्या कह रहे हो जवाब में डार्क जिन गोकु कहता है ओ वेजीटा तो क्या तुम्हें मेरी बहुत चिंता हो रही है ये चिंता उस टाइम कहा गई थी जिस टाइम तुमने मुझे उस टाइम चम्बो के अंदर बंद किया था लेकिन खेर छोरो जाने दो वैसे भी मैं तुम्हें थूरी देर में खत्म करने वाला हूँ तो अब इन सब बातु का कोई भी फाइदा नहीं है वेजीटा और हम देखते हैं के इतना कहते ही वो डाग जिन गोकू वेजीटा की तरफ अटाइक करने के लिए जाता है लेकिन तब ही पहले ही वेजीटा कुछ कदम पीछे चला जाता है इसके बाद भी डाग जिन गोकू वेजीटा से कहता है आखिर बात क्या है वेजीटा मैं तो तुम्हारा अच्छा दोस्त हो ना तो तुम मुझसे दोर क्यों भाग रहे हो आजाओ हम दोनों साथ में मिलकर ट्रेनिंग करते हैं क्या कहते हो वेजीटा जवाब में वेजीटा कहता है तुम बेवकूफ कहीं के अभी के अभी कैकाराट की बॉडी से निकल जाओ समझे और कैकाराट तुम उसे अपने आप पे हावी क्यों होने दे रहे हो और तुमने मुझसे अभी क्या कहा तुम मुझे खत्म करने वाले हो तो ठीक है अभी कुछ देर में ही पता चल जाएगा कि यहाँ पर कौन मरने वाला है और ऐसा कहते ही विजीटा अपनी पूरी ताकत को बढ़ा लेता है और उसे देखकर गोकु चौक जाता है फिर गोकु कहता है क्या विजीटा तो माखिर इस फार्म तक कब पहुँचे नहीं उस डीमन के साथ लड़ाई करकर मेरी पूरी ताकत खत्म हो चुकी है अब मैं और क्या करूँ? शायद मुझे हार मान लेना चाहिए मैं तुम्हें अभी नहीं हरा पाऊंगा लेकिन फिर भी मुझे कोशिश तो करनी ही होगी क्योंकि कोशिश करने वाले कभी नहीं हारते क्यों है ना वेजीटा? और ये बात कहा कर जिन पावर अप करता है लेकिन वो ब्लू फॉर्म में ही रुख जाता है और उसके बाद फिर जिन काफी चौँक जाता है और कहता है क्या मैं सिर्फ यही कर सकता हूँ? जवाब में जिन कहता है ये तो बहुत चीटिंग है वेजीटा मैं तो सिर्फ सुपर सेयन ब्लू में हूँ और तो मास्टर अल्टर अंस्टिंग 3 पर ये तो बहुत नाइनसाफी है मैं इस पर कैसे लड़ सकता हूँ? वेजीटा और फिर हम देखते हैं कि वो डेमन कहता है क्या बकवास है मैंने फाल्टू में इस मौटल पर भरोसा किया और फिर हम देखते हैं कि लूसियन के इतना कहते ही और पलक जपकाते ही जिन लूसियन के सामने आ जाता है और फिर जिन लूसियन से कहता है तुमने अभी मुझसे क्या कहा लगता है तुम्हें मरने का शौक है क्या तुम्हें अपने जिन्दगी फ्यारी नहीं है तो ठीक है मैं तुम्हारा काम और भी ज़्यादा असान कर देता हूं और ये कहते ही जिन लुसियन को तुरंट खत्म कर देता है और वो उसे बहुती असानी से मार देता है और फिर हम देखता है कि जिन को ऐसा करता देख बाकि सभी बहुती ज़ादा हैरान हो जाते हैं क्योंकि कुछ दिर पहले जिन विजीटा के सामने नहीं टिक पा रहा था और उसने एक ही जटके में लुसियन को खत्म कर दिया फिर हम देखता है कि जिन पीछे मुर कर देखता है और वो देखता है कि वो सभी लोग उसे बहुती हरानी से देख रहे होते हैं फिर इसके बाद जिन कहता है ओ तो लगता है कि तुम सबको मेरी ताकत का पता चल गया है ना ये तो बहुत बुरा हुआ खेर अब तो तुम लोगों को मुझसे बहुत साथा डर लग रहा होगा क्यों है ना हे वेजीटा मैं तो भूली गया था हम आपस में लड़ रहे थे तो चलो लड़ाई को जारी रखते हैं वेजीटा और तभी हम देखते हैं कि उधर वेजीटा बहुत पूरी तरीके से घपरा जाता है हाला कि वेजीटा थोड़ी दर पहले जिन पर हावी हो रहा था और उसके बाद फिर वेजीटा गुस्सा होकर जिन पर अटेक करने के लिए जाता है और कहता है तुम बेवकूफ जिन क्या कराट की बॉड़ी को वापस करो अभी के अभी फिर वो जिन कहता है क्या कराट कहीं तुम गोकु के बारे में तो नहीं बात कर रहे ना वो तो मैं नहीं करने वाला भूल जाओ वेजीटा क्योंकि मैंने तो उसे मार दिया और हम देखते हैं कि जिन के मुँ से ऐसा शब्द सुनते ही सबके चहरे पे खामोशी चा जाती है फिर वेजीटा कहता है क्या क्या कहा तुमने जवाब में जिन कहता है हाँ वेजीटा मैंने बिल्कुल सही कहा गोकु तो अब मर चुका है और हम देखते हैं कि जिन की ये बात सुनके वेजीटा बहुत ज़्यादा गुसा हो जाता है और वो जिन पर अपना अटाक करने के लिए जाता है लेकिन ग्रान प्रिस्ट उसे रोक लेते हैं और कहते हैं वेजीटा तुम उससे नहीं लड़ पाओगे वो बहुती ज़्यादा ताकतवर है क्या तुम्हें नहीं देख रहा और लगता है कि ये अब पूरी तरीके से डार्क जिन गोकु बन चुका है इसे लिए इसकी पावर इतनी ज़्यादा है और डाक जिन गोकु के कम्प्लिट होने के बाद उसके यूजर को बहुती लाजवाब शक्तिया मिलती है और ये भी बिल्कुल वैसा ही लग रहा है तुम शान्त हो जाओ वेजीटा इसे मैं देखता हूँ फिर डाक जिन गोकु कहता है ओ तो देखो जरा आप मुझसे ग्रान प्रिस्ट फाइट करने वाले हैं ओ मैं तो बहुत डर गया ग्रान प्रिस्ट आजाओ मैं तुम्हें भी मसल कर रख दूँगा फिर डाग जिन गोको कहता है नहीं नहीं ये मैंने क्या कह दिया मुझे तो आपसे बहुती ज़्यादा डर लग रहा है ग्रान प्रिस्ट मैं तो एक छोटा सा इम मॉटल हूँ मेरे मुझे ये बात कलती से निकल गई क्या आप मुझे माफ करेंगे और अगर नहीं भी करेंग तो मुझे इससे कोई फर्क नहीं पड़ता क्यूंकि आपका मरना तो टै है ग्रान प्रिस्ट इसके बाद ग्रान प्रिस्ट कहते हैं तुम्हारा ये ना टक अब बहुत ही ज़्यादा हो गया और अब तुम ये गलती से भी मत सोचना कि मैं तुम पर जरा सा भी रहम करने व हुआ है फिर डाग जिन्गो को कहता है आपने बिल्कुल सही कहा ग्रान प्रिस्ट बदलाव तो हुआ है क्यूंकि मैं अब पहले से कई ज्यादा खतरनाक हूं और मैं अगर चाहो तो आप सभी को एक बार में मसल कर रख दूंगा तो क्या अभी भी आप मुझ से लड़ना चाहिंगे चलो आजाओ ग्रान प्रिस्ट हम सब मिल के साथ में खेलते हैं बहुत ही मज़ा आएगा इसके बाद ग्रान प्रिस्ट कहते हैं बहुत हो गया अब तुम्हारे सोने का समय हो चुका है तुम्हें यहां से जाना होगा और ये बात कहा के ग्रान प्रिस्ट उससे अपनी फाइट शुरू कर देते हैं और Grand Priest अपनी 60% पावर का यूज करके ब्लैक जिन गोकु पर हावी होने लगते हैं और ये चीज देखकर जीन थोड़ा सीरियस हो जाता है और वो धीरे-धीरे अपनी पावर को अपकरना शुरू कर देता है और फिर हम देख थे कि कुछ टाइम के बाद वो Grand Priest पर हावी होने लगता है और ऐसा देखकर Grand Priest भी अपनी पावर को अपकरना शुरू कर देते हैं और अब Grand Priest अपनी 70% पावर का यूज करके जीन से फाइट करने लगते हैं Grand Priest को पावर अप करता देख जीन ये सोचता है तो ठीक है लगता है कि अब मुझे भी थोड़ा सा पावर अप करना होगा और ऐसा कह के जीन तूरंत मास्टर अल्टर अंस्टिंक्ट में पहुँच जाता है और फिर वे दोनों आपस में फिर से लडाई शुरू कर देते हैं लेकिन तब ही हम देखते हैं कि Grand Priest अब जीन पर ज़्यादा हावी होने लगे थे और ऐसा देख कर जीन को थुरा सा गुसा आता है और वो ये सोचता है सिर्फ 10% पावर में इतना बदलाओ लेकिन कैसे अगर ऐसा ही चलता रहा तो मैं हार जाओंगा मुझे कुछ करना होगा और ऐसा सोचकर जीन सेधे अपने मास्टर अल्टर अल्टर अंस्टिंक 3 में पहुँच जाता है और जीन को ऐसा करता हुआ देखकर ग्राण प्रिस्ट भी अपनी कैपविलिटे के हिसाब से 90% पावर का यूज करना शुरू कर देते हैं और हम देखते हैं कि उन दोनों के बीच बहुती जबरदस्त फाइट होने लगती है और अब जीन भी पूरी तरीके से सीरियस हो चुका था लेकिन कुछ टाइम के फाइट करने के बाद उन दोनों की पावर एकदम सेम हो चुकी है और अब कोई किसी पर भी हावी नहीं हो रहा था दोनों एक दूसरे को बराबरी के टकर दे रहे थे और ऐसा देखकर Grand Priest finally अपने 100% पावर का यूज करने लगते हैं लेकिन जीन उसी स्टेज पर फाइट करने लगता है फिर Grand Priest सोचते हैं आखिर बात क्या है वो अपने आखरी फॉर्म में ट्रांसफॉर्म क्यों नहीं हो रहा कहीं तुम ये तो नहीं सोच रहे हो कि तुम अपने इस फॉर्म में मुझे हरा दोगे फिर डाग जीन गोको कहता है आखिर तुम कहना क्या चाहते हो फिर Grand Priest कहते हैं मैं कहना चाहता हूँ कि अपना ये सब ड्रामा बंद करो और जल्दी से अपने फाइनल फॉर्म में ट्रांसफॉर्म हो जाओ वरना मैं तुम्हें बहुत बूरी तरीके से खत्म कर दूँगा उधर जीन सोचता है अगर मैं ट्रांसफॉर्म हो पाता तो अब तक मैं कपका ट्रांसफॉर्म हो जाता उस बेवकुफ डीमन ने गोकु से कुछ ज़्यादा ही ताकत छीन ली है इसलिए मैं ट्रांसफॉर्म नहीं हो पा रहा इसलिए मुझे इस फॉर्म को ही मिंटेन करने में बहुत तकलीफ हो रही है और तुम कह रहे हो फाइनल स्टेज में जाने की बारे में ये कैसे पॉसिबल है और उसके बाद फिर हम देखते हैं कि कामोरी अचानिक से कहता है हेई जिन अगर तुम चाहो तो मैं तुम्हारी ताकत तुम्हें वापस लोटा सकता हूँ लेकिन उससे पहले तुम्हें मुझे इस शील्ड से बाहर निकालना होगा जवाब में जिन कहता है बेवकूफ डीमन मुझे तुम्हारी बातों में बिल्कुल भी भरोसा नहीं है मुझे कुछ और कोशिश करनी होगी और ऐसा कहते ही वो दोनों आपस में फिर से फाइट शुरू कर देते हैं लेकिन जिन को बहुती दिक्कत आ रही थी ग्राणपृस से फाइट करने में फिर ग्राणपृस कहते हैं क्या हुआ मुझे तो तुमको देखकर ऐसा लग रहा है कि तुम ज़्यादा देर तक टिक नहीं पाऊगे इसके बाद जिन कहता है पेवकूफ ग्राणपृस मेरे पास अपनी पूरी ताकत नहीं है इसे लिए तुम ऐसा कहपा रहे हो वरना मैं तुम्हें अब तक खत्म कर देता इसके बाद फिर कामोरी जिन से कहता है हेई जिन चलो मैं तुम्हें एक और मौका देता हूँ अगर तुमने मुझे इस शिल्ड से बाहर निकाला तो मैं तुम्हारी पावर तो लोटाओंगा ही और साथ ही साथ बोडी में कैसे पूरी तरीके से कंट्रोल पाना है ये भी तुम्हें बता दूँगा इसके बाद फिर जिन कहता है क्या? आखिर इसे कैसे पता चला कि मैंने अभी तक गोकु की बोडी पे पूरा कंट्रोल नहीं लिया है और ग्रान प्रिस्ट ये बात सुनकर चौक जाते हैं और कहते हैं क्या? आखिर तुम्हारे कहने का मतलब क्या है? यानि कि इसने अब तक गोकु की बोडी पे फूरी तरीके से कंट्रोल नहीं लिया है यही मौका है गोकु को बचाने का और फिर ग्रान प्रिस्ट वेजीटा से कहते हैं वेजीटा मैं जैसे ही तुम्हे सिगनल दू तुम जीन को जाकर पकड़ लेना शायद गोकु को बचाने का ये आखरी मौका हो उधर जीन के पास कोई भी रास्ता नहीं होता है लेकिन फिर भी जीन ये सोचने लगता है कि आखिर वो क्या करे? क्या वो इसी स्टेज में ग्रान प्रिस्ट से फाइट करे? या फिर वो उस डीमन पर भरोसा करके उसे अजाद कर दे इसके बाद फिर जीन सोचता है आखिर मैं क्या करू? मेरी तो कुछ भी समझ में नहीं आ रहा मैं उस डीमन पर आखिर बिल्कु भी भरोसा नहीं कर सकता लेकिन रुको जरा शायद कुछ दिर पहले वो लोग गोगो को साथ में लेकर जाने के लिए बात कर रहे थे कहीं वो मेरी पावस लटाने के बारे में सच तो नहीं कह रहा आखिर मैं करू तो क्या करू? मैं गोगो की बाड़ी पे पूरी तरीके से कंट्रोल भी नहीं कर पा रहा बस एक बार मैं गोगो की बाड़ी पे कंट्रोल कर लो उसके बाद मेरे सामने कोई भी नहीं टिक पाएगा इसके बाद फिर ग्रान प्रिस्ट कहते हैं क्या हुआ जिन? तुम आखिर इतने खामोश क्यों हो? तुम लड़ाई क्यों नहीं कर रहे? कुछ दिर पहले तुम बहुत कुछ कह रहे थे तो क्या यही थी तुमारी पूरी ताकत? ऐसा कहते ही ग्रान प्रिस्ट फिर विजीटा से कहते हैं विजीटा तैयार हो जाओ इसके बाद जिन कहता है आखिर तुम कहना क्या चाते हो? जब हमें ग्रान प्रिस्ट कहते हैं तुम्हें कुछ ही देर में पता चल जाएगा जिन और ऐसा कहते ही ग्रान प्रिस्ट जिन पर अपना अटाक करना शुरू कर देते हैं लेकिन हम देखते हैं कि वो जिन ग्रान प्रिस्ट से अपना फाइट करना छोड़के उस डीमन के पास जाने लगता है और फिर जिन ये बात सोचता है इस डीमन पे भरोसा करने के अलावा मेरे पास और कोई भी चारा नहीं है मुझे ये करना होगा नहीं तो मैं खाम खाम मारा जाऊंगा लेकिन तभी हम देखते हैं कि जिन को उस डीमन के पास पहुँचने से पहले ही जनो सामा जिन का रास्ता रोग देते हैं इसके बाद जिन कहता है जनो सामा मैं तुम्हें आखरी बार कह रहा हूँ मेरा रास्ता छोड़ दो और हम देखते हैं कि ऐसा कहते ही जिन जनो सामा से फाइट करने लगता है लेकिन जिनको जैनो सामा से फाइट करने में उतनी दिकत नहीं आ रही थी जितनी दिकत उसे ग्रान प्रिस्ट से फाइट करने में हो रही थी और जिनको कुछ भी समझ में नहीं आ रहा था कि आखिर ये सब चल क्या रहा है ग्रान प्रिस्ट से फाइट करने में मुझे बहुत ही ज़ादा दिक्कत आ रही थी लेकिन जैनो सामा से फाइट करने में मुझे दिक्कत क्यों नहीं आ रही है आखिर ये कैसे हो सकता है अगर मैं थोड़ी सी कोशिश करके एक या दो मिनिट के लिए अपने फाइनल स्टेज में चला जाओं तो शायद मैं जैनो सामा को हरा सकता हूँ और हम देखते हैं कि जैनो सामा और जिन आपस में फाइट करने लगते हैं और कुछ समय के बाद जैनो सामा पे जिन धीरे धीरे हावी होने लगता है लेकिन जैन ये बात नहीं जानता था कि जैनो सामा ने अब तक अपने सिलेस्टियल सील को अनलॉक नहीं किया था और अगर उन्होंने अपने सिलेस्टियल सील को अनलॉक कर लिया तो जैन जैनो सामा के सामने खड़े होने की भी हिम्मत नहीं करेगा